हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं कौन? मैं केता हु कौन है? अरे, कहां गाया भोगिया? अरे, हीरा, अरे, हीरा, देखोई, इलाइट कैसे चल्लीगें अरे, हमारे, अरे, हमारे, क्या हो रहे हैं आपा? यह कैसा सवाल है? कि आप लोगों को दिख नहीं रहा है, मेरे भाय आरियन की मौत हो गई है आप दिख पुरा है, कि कि इतनी जल्दी में आप लोग आरियन की अस्ती उठाने के लिए कि आप कौन है, मेरा नाम तो शीशीर है, लेकिन आप लोग कौन है, इस तरह यहां कर हम से बत्तमीजी से बाते कर रहे हूँ CID, और हमेशा कर कि आरियन के खून हुआ है CID, आप लोगों को गलत फैमी हो रही है, मैं मिनाक्षी देवी हूँ, इस घर की मालकिन, यहां किसे का मर्डर नहीं हुआ, बगर जो, एक मिनिट, इस से पहले कि आपको यह और सवाल करें, मैं आपको बता देना चाहती हूँ, कि आप लोग इस वक्त मेरे घर की चौकट प बिन बुलाए, बिन बुलाए नहीं आए हम लोग, हमें फोन किया गया था, यह बताया है कि यहां पर आरेन का खोन हुआ है, वाट नंसेंस, किसने किया था फोन, कोई हीरा नाम है, हीरा, तुम्हारी एतने हमत, नेरे मना करने के भावजोद तुमने लोगों को यहां बुल जाज ना, या फिर ऐसे तो नहीं ना, कि कोई आपका ही करीबी, उसी ने यह खोन किया हो, और आप उस पर पर परदा दालना चाहती है, बस, मैं अपने परिवार पे इतना गंदा इल्जाम परदाश नहीं कर सकती, तो फिर क्या वज़े थी CID को ना कॉल करने की, बज़ा कि अगर मैं आप लोगों को बता भी दूं कि मेरे बेटे आरियन का खून किस ने किया है, तो ना तो आप लोग यकीन करते और ना ही उसे पकड़ पाते, मिनक्षी देवी जी, जुनिया में ऐसा कोई भी खूनी नहीं है, जिसे हम नहीं पकड़ा, नाम बताईए, नाम ही त क्या, साप की आत्मा? हाँ, वो साप मरने के बाद, तेरे बेटे से अपना बज़ा लेने आया है, भूत बन कर, अगर आप लोगों को यकीन नहीं है, तो देख लीजे, मेरे बेटे की गर्दन पर साप के काचने के निशान है, देखिये माडम, मिनक्षी देवी, ठीक है, मिनक्षी देवी जी, CID कवा, सबूत, और सुरागों पर यकीन करती है, भूत प्रित के काहनियों पर नहीं है, सर, दरसल हमें यहाँ पर सिमिंग पूल की खुदाय के वक्त साप का गर मिला था, आरियन ने उसके उपर मिट्टी का तेल दल के जला दिया, सर, सारे साप मर गए, और अब वो बापस आगे, भूत बनके बदला ले ले, भूत, आप, सर, यह मेरी वाइफ है, नाइना, मुझे और मेरी पती यार, इनको तो नजर आया था, उसाप का भूत, आखे उसाप मेरी पती की जाद लेहीं है, मैंने तो एक तांत्रिक को भी बुलाया था, ताकि घर की शुद्धी गरा सको, लेकिन वो भी बुरी आत्मा को नहीं भगा पाई, सर, सभी नौकर घर चोड़कर चले गए, सिवाई फैनी और हीरा के, यह हमारे बर्सों के वफादार है, एरा, एरा तुमें एसा क्यों लगता है कि आरियन का खुन हुआ है, क्या तुमें इस साप के काटने वाद पर यकिन नहीं है, हाँ साप, हम साप का बदला नहीं मानते, क्योंकि मैं इस परिवार का नमक खाया है, इसलिए मुझसे रहा नहीं गया, तो मैंने आपको बुला लिया, ताहिए असली खुनी पकड़ा जाए, अच्छा है किया, तिर कमसकम कोई तो है इस घर में जो सेंसिबल बाते कर रहा है, क्या क्या खाक अच्छे बाते कर रहे है अगर आपको हमारी बाते ही इंसेंसिबल लग रही है, और इन नौकरों की बाते सेंसिबल लग रही है, तो फिर बताए, आरियन के गर्दन पर ये सांप के काटने का निशान कहां से आया है, किसी बात की तेकिकात करना चाहते है हम, मिलाद्खी देवी जी, और अब सब लो अब सब्सक्राइब लग राज को अकिला में सिमिंग करना बहुत अच्छा लग ता, आरियन यहां सुमिंग करने के लिए आय था रात में, और इसकी मौत के बारे में आप लोग को पता चला सुबह, आप लोग खोश में नहीं थे, हम लोग सब होस्पिटल की ओपिन के लि दस बजे चोटी देगी कि मैं बंगले के बीचे अपने रूम में सोने चला गया था बंगले के उस तरफ जी मतलब अगर अरियन ने यहां से मदद के लिए आवाज दी होगी अचिलाय भी होगा तो सर किसी ने सुना नहीं होगा अरे हीरा देखो यह लाइट कैसे चली गई वैसे हीरा आरियन को सुबह कितने बजे देखा तुमने सुबह छे बजे जखना है उनको चाय देने जी आठाए वैसे तुम सब लोग दिल्ली गए थे किस हॉस्पिटल के इनावरेशन के लिए सर हमारा खुद का हॉस्पिटल मेरे पापा डॉक्टर थे और उसके बाद मे और भाईबी मेरी मेरी वाइफ भी डॉक्टर है सर मेरा बटा सचेन और आर्यन की बेटी विनिता दोनों साथ मेरे मेडिकल की पड़ाई कर रहा हैं बोस्टन में अमेजिंग अजीब बात है घर में पूरा परिवार डॉक्टर है फिर भी इतना अंद विश्वार साफ, आपजी, जो यहां पे तो साफ के दिन है, हाँ, इसमें साफ हो सकता है, क्योंकि अक्सर साफ, चीटियों के या फिल खीडों के घरों में अपना घर बना देते हैं, यह ऐसा दो नहीं कि आरेन को साफ नहीं डिसा हो, और यह साफ के आतना वाली बात, यह लोग पहला रह सार आरेन को साफ ने पूल में काटा था, तो हो सकता है कि साफ की खाल, सलाइवा या साफ का सहर, सिमिन पूल के पानी में उसका टेसे हैं, काम करते हैं, सिमिन पूल का पानी का सैंपल ले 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 लेते हैं, फोरेंसी लैब की में तो कुछ बोलने को तो तो कुछ बोलने को क्या बोलूँ यार, यह केस इतना कंफ्यूजून है, कि मैं कुछ बोल ही नहीं सरक, एक काम करो, तुम 15 मिनट अराम कर लो, तक तक मैं अपने दिमाग को थोड़ी ताजी आवा दिया आता, प्लीज, क्या हम लोग मजाग करने आ आए आपार? मजाग, मैं कहां कह रहूं मजाग? आउनल, तो क्या कह रहा? यार तुम, अच्छा चाल, बॉस, बॉस जितनी बात पता चलिया ना उतनी बता देता हूं, लेकिन प्लीज, कोई सवाल जवाब मत करना, प्लीज, जगा भाई, वो जो स्वीमिंग पूर का पानी का सेंपल खाना उसमें असा कुछ भी नहीं मिला है जिससे सांप के बारे हम पता चले, कुछ भी नहीं है, ना सांप के चमनी का तो ट्रेसेज है, ना कोई सहर है उसका, कुछ भी तो नहीं है जिससे उसका डियने पता चले यार, कुछ भी नहीं है, तो उसमें कन्फुजिंग क्या है? मामल तो वो सालूके की जरूद क्या यार? तो भाईया, यह बात इतनी सीधी अगर होती, तो मेरा दिमाग नहीं भनना रहा होता. जितनी सच्चाई इस बात में है, कि यह साफ है, उतनी सच यह बात भी है, कि यह जो इसके गरदन पर जो साफ के काटे के निशान है, यह असली मिशान है, बतलब साफ नहीं काटा है. और इसके शरीम में जू जहर है, वो भी साफ का जहर है. जो साफ का जहर है, यार वो. मंगर सर, अबही है तो आपने कहा कि पूल में साफ आया ही ही नी. फिर आरियन के शरीम में कोबरा का जहर कहा से आया? यह तो कन्फूजन है, बच्चे, यही तो कन्फूजन है तो आप यह जाते हैं कि इसे वाक़ी किसी साप की आत्मा ने काच था है जो पूलके ऊपर हुआ में उड़के आई वो सुन ले ना बस या सानु के एक बात बता है तुछ ऐसे नहीं लग रहा है कि तेरे से कुछ छूट रहा है तेरे फॉरण से की इंवेस्टेगेशन में कोई मिसिंग लिंक है जो तू ढूंड नहीं पा रहा है तो दो दो रिजल्स कहसे आ सकते हैं यार यहीं तो कन्फिजर है दो दो रिजल्स क्यों आएंगे लेकिन आये बस साफ का जो असली जहर है उसे और इसके शरीर में जो जहर है उसको तोनों को मैंने कंपेर किया बड़ी आश कि बाख्यrd has a ho ly घंडरा यहीं जाता है व्रफ जRegसिंग को शॉड़ेट में तो नहीं हैं है क्या हैं कि मऌता किसी संग कर्फें की अजेए हुई आक Elag is the aureeim के मौत ना किसी संप के काटने की वज़े से भूई हैं ना किसी इंसान ने उसे माराई है तो फिर हारियन मरा कैसे? पापा, पापा वो बाकी का जो काम है वो कल पूरा करनेंगे मैं जाके दूसरा के बेनों से लॉकल मार दिता हूं तब तक आप दोनो इसको लॉकल मार दीजी ठीक है बता तब यह एक्सरे? इंपॉसिबल, यह तो इनसायन के दातों का एक्सरे है लेकिन इसके दात तो साप कह है? अरे, यह क्या हुआ? एक नुट सर्में देख्ते आता हूं आता है अरे? यह अवास कैसी है? सांप, उनके पैर में भी साप के काटने करिशान है. विरसे सांप? क्या है सार आपने? सांप? सांप, क्यों? क्या हुआ? सार लाट जाने पहले सिथवीर सार और में एक्स-रे देख रहे थे. एक्स-रे में तो आदमी के तांग ते साथ सांप कमी तांट देख रहा है? अगर अभी जीत अगर सांप है तो सांप 20 मंजिल चड़कर ऊपर है आइस बिल्डिंग यह कैसे हो सकता है? पताया तो है आपको, सापकी आत्मा है पर आप CID वाले तो बानने को तैयार ही लेए ना? सर यह एक्स-रे नकली हो सकते हैं, यह सब प्रस्थेटिक के दांट हो सकते हैं तुमारे पापा कमरे में के लिए थे जब चीक की आवाज आई? की सर? और कोई कमरे से बाहर आते दिखा? नहीं, सर. मतलब खुनी किसी दूसरे रास्ते से इस कमरे से बाहर गया है? लेकिन, सर, यहां तो कोई और रास्ता है नहीं, सर बाहर जाने का? नहीं कैसे होगा? खुली तो रास्ता जरूर होगा, कोई खोफिया रास्ता. जर्ण, आदेया, सरे देखिए, दिवार में चेड है, खुनी तो नहीं पर साप इस चेड से आसानी से आ जा सकता है, इस कमरे में. जर्ण, यह चेड कहीं तुझ जाता हो क्या ना? क्या है इस कमरे के बगर में? सरी, इस कमरे के बरावर में सारे एक और कमरा है. जर्ण, जर्ण, वो स्प्रे ले करो, जो सानुते ने बनाया, स्नेक स्लाइम के लिए, जिससे वो कलर बदल देता है, अधर स्नेक आए तो. नहीं? इस गई की मतलब है, कोई सांप नहीं है अधर इस कमरे में. सर, अधिल वाला कमरा चेक्किया, वहां पे तो कोई चेड है नहीं. चेड कहीं नहीं जा रहा है, सिर्फ इस दिवार में ही खतम हो रहा है. सर, ये राहूल और सचिन ने भी कहा कि आर किसी आदमी को जाते वह ने दिखा, ये खूंग किया किसने? अधिलेटली सांप ने तो नहीं किया है. अभजित माना कि तुमें बहुत ही सिंसियर ओफिसर हो. थांक्यू, थांक्यू, बहुत देर में बता चला आपको. लेकिन इस बार तुमारा अंदाजा गलत निकला. पचरा कर दिया है? क्या गलत रांजलाजा है? क्या गलत है? वो ये, कि शिशिर की मौद भी सांप के वज़े से हुई है. हमें उसके शरीर में से जहर मिला है, सांप का. ये कैसे हो सकता है? अप्राइम शीन पर तो कोई सांप आपनी ते है? हां, ना सांप ना आदमी. शिशिर कमरे में अकेला था. गवाओं ने बताया जब चीकने की आवाज आई, इसके बाद से कमरे से कोई बाहर निकला नहीं था. सार, इस केस की गुत्ती तो उलशती जा रही है. ना साप ने किया है, ना इंसान ने किया है, फिर ये खून पी खून कून किये जा रहा है? एक्सरे. इसका जवाब वो एक्सरे देगा, जो हमें क्राइम सीन पे मिला था. बिल्कुल सही का तुमने दोस्त, और इस एक्सरे ने जवाब दे दिया है. है साथ जवाब ये है कि ये एक्सरे नखली नहीं है, असली है. सर आप ये कहना चाहते हैं इस आदमी का जो दान्थ है.. नाथ.. ये दान्थ.. साप के दान्थ.. Umm 말씀 कूब्स साब आप ये इस अज़ा रहा है कि ये असली इंसान के दाथ है सब्सक्ацион팀 कंद रहे हैं जो साप के दाट जैसा है डिल्कुल भी समझ वहाना के ऐसा इंसान है जिसके दाट साप की तरह है तो फिर इंगुचे से गया और खेस झाय होगा बाध ज्री अरे जुब होगा वे कौई अल तो मन में भाई को बोल रहे हो मैने यह कहा का जो तुम बोल रहे हैं? आप कहना कहा रहे हैं? कुछ तो बताइए, जिससे हम इस केश में आगे बढ़ सकते हैं. देखो, दोस्त, मैं सिर्फ सच्चा ही बता सकता हूँ. और सच्चा ही है अगाए कि यह जो एक्स्रे में नान है, यह तो वही साफ के इनात. येस? शिशिर के शरीर में जो जहर मिलाए, वो क्रेट साप का है. ये लो, क्रेट साप का? और सर, आर्यन के शरीर में जो जहर है, वो कोब्रा का है. यानि तो अलग-अलग साप यह जुम कर रहे हैं? मतलब यह क्राइम को इनसानी कर रहा है, जो फोब्रा और करेट जैसे इस सापों के जहर को आसानी से एरेंज कर सकता कहीं से. एक बात समझ में नहीं आ रही है. अगर वो इंसान है तो फिर छेद में गायब कैसे हो सकता है? राज का जवाब शायद वहीं छिपा है. रेड़ी, इस हॉस्पिटल में जितने भी लोग काम करते हैं न सब की लिष्ट बनाओ. कुड्ली चेक करो सबके. फूल रिकार्ड्स वगारा सब देखो. बाकी परिवार वालों को भी कुड्ली निकालते हैं. क्या पता, इन मेंसे किसी के पास कोई गैरा मकसद हो, यह दो खूण करने के? शर, पूरे परिवार के कुड्ली निकाल लिए? काफी अमीर लोग हैं, दोदो हॉस्पिटल सहने हैं और दुनिया के कोने-कोने में प्रॉपरटीज खरीद रोगी. अब तो पैसा मोटिव हो सकता है, दुष्मनी का भी अंगल हो सकता है, सर. पंकत लगा हुआ है, पता लगाने में. अच्छा, इस फैमिली में आपस में कोई यगड़ा हो रहा है, बुछ पता चला है. सर, पूरा परिवार बड़ी प्यार से एक दूसरे के साथ रहता है, सिवाए दो बहुंगों के. हाला कि वो आमने सामें जगड़ की नहीं है, लेकिन एक दूसरे को कुछ खास पैसंद भी नहीं करती है. और ये आयूश और ये सचिन शिशिर का बेटा, उनके बारे में क्या? सर, आयूश का अमेरिका में हॉस्पिटल खोलने का बहुत बड़ा प्लान था, और उसके दोनों भाई, शिशिर और आर्यन, उसके साथ इस प्रोजेक्ट पे काम कर रहे थे, और सचिन को तो वैसे भी पापा की वसियत मिलने ही वाली थे, जब खून वा तब इनकी जो परिवार वाले घर पे ही थे सर, तीवाई सचिन के है, और यह दो नौकत, पैनी और हीरा, जोन ही बड़ वफादार है सर, पिछले थी साल से परिवार की सेवा कर रहे हैं हैं है आप रेडी, अच्छा, एख्या, ओकिया, तैंक्यू, सर एक सांपो की विशेशक्या है मायरा अर्पिटोलोजिस्ट मायरा, हॉस्पिटल से पांच भार फोन किया गया इनको, तहीं ऐसा तो नहीं कि इसा ही फाइमिली में सही कि उसे ने फोन किया हूँ, मायरा को सांप का जाहर बनवाने के ओर दी, वो सक्तर सांप, सर, आप आम है, सर, इस फाइली का सिवसे बड़ा अर्पिटोलोजिस्ट मायरा को मिलो, देखो कौं सा जाहर और किसने बनवाने के ओर दी थी उसे इस फीटोलोणे के प簡 लिया, साम्मेक्ग REisesti, सहर, य שמסोशा Except Um सहर अने, சß descendorf, सहर, ध propreको सहरे yardahan, समयக்요? पर एक बात बताओ, तुम्हें सापसे इतना दर्ते हैं कि मुझे? डर्ता नहीं हूँ, सर्, यह दिखे नो, बगल में बैठावाया हूँ मेरे, डर्ता नहीं बस मुझे ठोड़ा, खबरावट उती है सर्वो, साथ चाड़ी हाथी बस. जी, कहिए? जी, मैं आपकी क्या मदद कर सकते हूँ? मायरा जी? येस? हम दो क्सी आइडी से हैं. से.. हाव आव सीट. मायरा जी, एक केस के सिलसिले में हम कुछ पूश्टाच करने आपसे. दो दो खून हो गया है. लेकिन इसमें मैं आपकी क्या मदद कर सकते हूँ? दो अवक्ते पहले आर्म हॉस्पिटल से पांच फोन कॉल्स आया थे आपके पास. जी, आया थे. लेकिन उनका इस केस से क्या लेना देना? ये दो लोग जिनका खून हुआ है वो आर्म हॉस्पिटल से चुड़े हुए थे. ये दोनों का खून साफ के जहर से हुआ है और वो खून साफ के काटने के वए से नहीं हुआ है. किसी इंसान में वो जहर खूनी को दिया और उसने मडर किये. आप मुझ पे शकर रहे हैं आपको लग रहा है कि खूनी की मदद मैंने किये, जहर सप्लाइ करके. आप ऐसा है कुछ है, यह बताइए कि हास्पिटल से आपको वो फोन कॉल्स किसने किये थे? शिशिर और आरियल. शिशिर और आरियल? इनी दोनों को तो खूनों आया. वो फोन क्यों कर रहे थे यह लोग? अंसर्फ उन्होंने मुझे कॉल किया है, बल्के वो मुझे मिलने भी आया थे. और जहर लेने नहीं, बल्के जहर की दवा आंटिडोड लेने. आंटिडोड? वहत अजीब सी कानी सुनाई, कह रहे थे कि कोई साप की आत्मा उनसे बदला लेना चाहती है और उनको यह जहर की दवा चाहिए? फिर? फिर क्या? मैंने उनने कह दिया, मैं ऐसी कहानियों पर विश्वास नहीं करती. तो आपने उनने वह आंटिडोड दिया या नहीं? आंटिडोड कैसे देखी? उन्हें कोई ऐसा आंटिडोड चाहिए था, जो हर एक साप के जहर के खिलाव काम कर सके. ऐसा कोई आंटिडोड होता है नहीं. अलग-अलग जहर के लिए अलग-अलग आंटिडोड होता है. तो दोनों यहांसे खालियात वापस गया है? जी, and I'm sorry, आपको भी खालिया जाना होगा, because मेरा इस केस से कोई लेना देना नहीं. मैरा जी, just for my general knowledge, अगर किसी को साप काट लेता है, तो उसे क्या करना जी? अगर किसी को साप काट लेता है, तो सबसे पहले चीज़, पैनिक बिल्कुल ना करें. डॉक्टर को बुलाएं, लेकिन डॉक्टर का वेट करते हुए, जिस पार्ट पे आपको काटा गया है, उसे कंप्रेस कर ले, किसी चीज़ से बांध ले, ताकि जो जहरीला खून है, वो आपके हाट तक ना पहुन सके. Okay, thank you very much. चले, sir? चले, तब तक जेखते हैं, इसे भी सापको बेंटो से क्या पता चला? हाँ, यह बात सही है, कि मेरी शिशिर और आरिं के साथ बहास हुई थी. लेकिन आपको यह लजाम सरासर गलत है, कि मैंने उनका खून किया. तो फिर किस ने किया खून? मुझे क्या पता, बॉस, रही बात उनको मारने की. यदि मुझे उनको मारना होता, तो, sir, मैं यह साब बिच्छु वाला गेम नी कहलता. मैं सीधा अपना घोड़ा लेता और उनको. लेकिन, sir, आप जानते हैं, कि मैं अकानून के कितनी इजजद करता हूँ. मैं मालो मैं एकानून की कितनी इजजद करते हूँ. कि बताओ, आरियान और शिशिर से किस बात पर दगड़ावाद हो तुम्हारा? Sir, मैंने उनकी गोवाली जमीन खरीदी थी. और उस प्रॉपरटी के पेपर्स पर उन्होंने साइन भी किये थे. तो, Sir, अचानक वह मुखर गए और मुझे फ्रॉट बुलने लगें. और कहते हैं, कि उन्होंने किसी भी पेपर्स के उपर साइन ही नहीं करें. और आप लोगों को यकीन दिलाने के लिए मैं उस प्रॉपरटी के पेपर्स भी साथ लाया हूँ. यली जी, आप चाहे तो चैक कर सकते हैं. देखिए इसी खिसाब मैंने थोड़ी बहुत हेरा फेरी करी हैं, लेकिन उतनी जितनी बाकी के लोग करते हैं. लेकिन आप मेरी बात का यकीन मानिया, मैंने ये डील पूरी इमानदारी के साथ करी है. आप चाहें तो उनकी अकाउंट स्टेटवन चेक कर सकते हैं मैंनों उने 15 करोड रुपे वाइट में और 35 करोड रुपे कैश में दी है इसके अकाउंट मिनाक्षी देवी के अकाउंट में मिनाक्षी देवी जी बेंटो सच कह रहा था उसने आपके आकॉंड में पैसे डाले थे जगा जगा पैसा लगा है बेरा, इतने सारे शेर हैं अब सब डील तुम्हें याद नहीं रख सकती ना? आप याद नहीं रख सकती लेकिन कोई और तो होगा जूसका खयाल रखता हो हर एकाउंट, हर डील की देख रेक के लिए एजन रख होते हैं न हमने अच्छा तो फिर इस डीट का एजन कौन था इस प्रॉपरटी की डीट में आपके बेटे शामिल थे मेरी समझ में तो यह नहीं आ रहा कि इन सब में मेरे बेटों की मौत का क्या मतलब तो मिनापची देवी जी, आपके दोनों बेटे हैं आपके दोनों बेटे हैं आपके ड़सने से नहीं मरें जिसी इंसान ने मारा है उने है किसी ऐसे इंसान का जिसके पास ठोस मकसब था आपके दोनों बेटों को मारने का ऐसा मकसद किसका हो सकता है? इस टील से जुड़े किसी इंसान के पास. इसलिए तो हम आपसे पोच रहे हैं कि कौन एजेंट कौन था इस टील का? बस कीजिए आप एक तो उन फांपों ने मेरे दो दो बेटे मुझे चीन दिये और आप CID वाले इस केस को नेया चेहरा देने पे लगे हुए हैं आप मान क्यों नहीं लेते कि ये सापों का कियाधर आया ये सब को दुड़े बस माजी आप लग प्लीज यहां से चले जाएए देखिए, हमारे लिए हमारे परिवार से बढ़कर कुछ भी नहीं ना पैसा ना दॉलत, हरे आप मेरी माँ की हालत देख रहे हैं ना ये सोप आ रहे हैं ना खाप आ रहे हैं दिन राप में भगवान से यह दुआ करते रहती हैं कि इन्हें भी इनके बेटों के पास बुला ले अज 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 तुमारे दोनों भाईयों की मौत शायद प्रॉपर्टी की वज़े से नहीं हुई है लेकिन ये जो भी कोई कर रहा है ना तुमारे पूरे परिवार को कतम करना चाहता है और उसका अगला शिकार शायद तुम हो सर क्या सच में मेरी जान को खत्रा हैं तुमारे दोनों भाईयों पर हमना दात में हुआ था तो शायद तुम पर भी हमना दात कोई होगा सर पूरी तैयरी होगी है बेट के आसपास रेट डाल दी है अब देखते हैं साप आके डसा है या और कुछ सर नाइट विशन कैमरास भी लगाते हैं था क्यूस का चैरा हमें देख चाहें वेरी गुड सर यह देखें कुछ कुछ रेंग रहा है मैं गॉर्ट अटाग वाग लेट गो सर यह पड़ते हैं कोई भी नहीं सिवाई यह सापके निशान के सब्सक्राइट साप नहीं था और सर जो रेत आप लोग नहीं वहां डाली थी उसमें से भी साप से रिलेटेट कुछ भी नहीं मिला और फुटेज वटेज क्लीर नहीं है तो कैसे मान लियाजा के साप है हम अगर उस पुतले पे जो जेहर मिला है वो कोब्रा का है और काटा भी उसने साप की तरह ही है काटा साप की तरह है जेहर कोब्रे का निशान साप का यह साफ ने तो आकिर है क्या? नहीं सानुकी, नहीं, अब यह मत कह रहा है कि दूजे कुछ पता नहीं है? यद तीसरा कुन होते होते बजगा है, तो फोरिंसी रिपार्टमें से खुछ तो मदच लई है हमें? हम जवाब नहीं दे रहे हैं, हम क्या काम नहीं कर रहे हैं? सर ऐसी बात नहीं है, हम भी तो अपनी करफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं, जो भी हमसे बन पा रहा है हम इतना मालूम है कि ये खुणी जो भी है, उसने तीन भाईयों में से दो भाईयों का फुन किया है और तीसरे भाई पर फिर से तल कोशिश करेगा तल रात को और अब ये खुणी साफ है, इंसान है, जो भी है, जल से जल इसका खेल खतम करना पड़ेगा हाँ, पंकज, ओके, छीक, सर, पंकज का फोन था, उसे उस एजन का अड्रेस मिल गया है, जो इस फाइमिली की प्रॉपरटी इस की डिल करवाता है, मदन नाम है उसका, और ये बिल्डर वाली डिल भी उसी ने करवाय थी, मदन ने पहले भी डिल मेरा फिरिखियों, और शा मदन के घर जाओ, नीन में से उठाओ उसे, और नीन धाराम करदो उसकी, क्यों है, अपे दिबाग तो गिरमी नहीं रखके आयो, है, तो क्या वक्त हो रहे है, तुमारे गिरफतारी का वक्त हो गया, CID, जासो बीसी का अंजाम, जेल चल के भुकतना, में तो निसा पता दिया है, में तो, यह, रोक्या, पुछ अधन, डरुधा खोलो, यहां पे छुपने का कोई फाइदा नी, चले जाओ यहां से, मैंने कुछ नहीं किया, तुमने, तुमने, दरुधा खोल, मैंने किसी का खू इस चीका क्यों? नहीं आत्मत्यातों नहीं कर रहा है? हटो! अदेम, अदेम, जावा! ओनो! साप भया, इसे कम रहे हैं! जो! पुप! यह कौन है? यह साप के दातोवला आदमी? यह सारे जुर्म यही कर रहा है क्या? आदा आदमी, आदा साप? शर, यह कौन साखरीच रहे? नई पंकच, यह आदमी है! बहार जाओ जल्दी, पकड़ो इसे! एट! लाव्या! विल्लाटूलां, यह जहर तुमारे, तुमारे दिल तक पॉष्ट्रा लेजिए! शर, इसका मतलब, जो आदमी हमें घुर्रा था, उसीने कटाया? जो सकता, पुष्टी, आमिलेंस को फोण कोड़ो, चल्दी! लेख्में, यहाँ अस्पास कोई लाइक कर सोचा हैक्या? यहाँ! शर्लेल, लग्ते साथ ने काच लिया? सेट मिने, सेट मिने, सेट मिने, इल्ला है! आप नहीं, लंबी-लंबी सास लेते रहां. एमिलोंस को खोण किया ना? हाँ, सर्थ! बेर, रुख! क्याइट! यह क्याइट! साप अपी भी कम रहें भी हिंगे? क्याइटा? बेर क्यामन थाताओ मैं मैं भी हिंगे कंडे कि क्या हुल मेटल के टुकड़े? सब्सक्राइब, मेटल के साफ़ कर क्या पता चला? उस पर थोड़ा ठेस्ट करना बागी है, जल्दी पता चल जाएगा. प्रेडी से कैसे अभी? ठीक है वो, जहर निकल चुका है. और वो मतल? वो भी स्टेबल है, किडाल सद्वे में. कुछ वक्त लगेगा उसे ना मलोने में. वह एक बात तो पकी है. यह मदन तो होनी नहीं. हाँ, होनी कोई और है, लेकिन उसका कोई ना कोई कनेक्शन है मदन और प्रपर्टी की डेलिंग के साथ. और वो साप की खाल जो पंकच को मिली थी? वो वाली खाल खास बनवाई गई है. दस अलग-अलग सापों की खाल का इस्तमाल करके. और वो साप अले दात जो एक्सरे में दिखे थे? पुर्वी वो दात तरसल साप के दात है लिए. यह एक इंसान के दात है. पहले तो आपने कहा था कि अब पहले कह रहा था क्योंकि पहले मुझे पता निथा एस इंसान को एक खास किसी की बीमारी है. इस बीमारी का नाम है हाईपो हाइड्रोटिक Ektodermal Dysplasia. पतलब इस बीमारी में इंसाम के नाथ, बाल, खाल, दाथ, ये सब कुछ अजीब तरीके से डवलप होने लगते हैं, जैसे इस इस इंसाम के साथ हुआ। पतलब इस केस से साफ का कुछ लेना देना है नहीं है। सर ये ये बहुत ही रहरी सीज है, पूरी दुनिया में सिर्फ तीस से चालीस ऐसे लोग है जो इस बीमारी के शिकार है, और हमें एक हॉस्पिटल से एक आदमे के बार में पता चला है, जो इस बीमारी का शिकार है। इड्रिस के है इसका? यही है सर्फ अब भूब भूब लगजर घर के बार क्या कर रहा था? यही है जो अर मदन कौन है? और आप लोग कौन है? यही, अजो मदन कौन है? एक अशा हात पड़ेगा ना, सब आर आजएगा मदन कौन है? इसमें रिफिन, कल राज आपने आपने साथ अमेज को देखा होगा यह अमेज से, यह कई दूनों से रापटा है कल साथ आपने इसी को ही देखा होगा कब से गाया थे? फिट्रे दो हफ्तों से, मैं पुलिट में कम्टेंड भी निखवाई है हमारी बीमारी के कारएं, हमें नौकरी भी नहीं मिलती है लोग हमें रेकर बाग जाटे है इसलिए हमारो कुझारा भी नहीं हो पारता है जो हफ्तों पहले, अमित कुछी-कुछी आयाता कहने लगा, कि हमारी बीमारी का इलाज मिलिए है इसलिए हमें राटे है, इसलिए हमें अमित लाटे है मेरे इसलिए जो हमें उठाटे है, और उस परिवार को डिराबी इसलिए पिमारी टिक करनें ये उसाइं लेगे हो गहाँ, सैब जिसकिसी ने भी यह सौधा किया अमित के साथ, वो कोई डॉक्टर की होगा? असर, उनके तो पुरा खांधान डॉक्टर्स करें. उनका खुदका हॉस्पिटिल भी, कोई भी कर सकता है. आज, डॉक्षर. अच्छा? अच्छा? ठीक, हमलों पहुँँजिए. अच्छा? अच्छा? डॉक्टर सालूंटेकर फोन था. आखिर में वो जैरिला साप मिली गया. अधियो, डॉक्षर साप, कहा है वो साप? पताईए ना, पंकस तो साप के डरस अंदर आही नहीं वैसे. तारिकार, साप किदर है? साप, इधर है. अधियो, अधियो, बॉस यह रोबोटिक स्नेक है, वो जो मेटल के टुकड़े मिले थे? मैं तभी समझ गया था कि खूली ने इसी तरीके की किसी चीज़ का इस्तेमाल किया हुआ. ऐसा ही साप बनाया हुआ, रोबोटिक स्नेक. और इस रोबोटिक साप में क्यामरा लगा हुआ है. और एक ऐसा डवाइस भी जो कुफी पे भी जहर इंजेक कर सके है. और इसके लिए किसी भी छोड़ते बिल में जाना कोई मुश्किल बात नहीं है. रोबोटिक आम के बारे में तो सुना था, वो जो टॉक्टर लोग यूज करते हैं उपरेशन के लिए. तोस्तार ये सब हस्पिटल में असानी से मिल सकता है. शायद कुनी ने इसी का इस्तिमाल किया हो, ये साप बनाने है. हाँ, लेकिन वस रोबोटिक आम का रेंज आप मोशन काफी कम होता है. लेकिन टेक्निक यही इस्तेमाल किया हो. इसको तो एक ही मतलब है अभजीत, कि जिसने भी ये मेंटल का साप अपरेट किया है, वो बिल्कुल ओफिस या फिर स्वेमिंग पूल क्या आसपास ही होगा. फिरतो सवय लगता है किसी नजदीक वाले आदनी कही काम है. क्यात कोई परिवर वाला? अरे, ये बिजिली कैसे चले गई? यूज उड़ गया होगा. मैं चेक करता हूँ. सचीन देखना सकते. इंटे, क्या हुआ? ये मपाज, तेरह याए उष्की रक्षा करता ये साप क्यात मसे. आप लोग, आप लोग, आप लोग, आप लोग पीज़ गवराइए मन प्लीज. तुम यहां क्या कर रहे हूँ? मैंने तुम्हें दूसरे घर में ठहरने के लिए कहा था ना? जवाब दो, Amit. Amit नहीं है. Akil. Amit में आप भाई है. तुम्हों की चुड़वा. चुड़वा? अच्छा देखो, हम यह चुभी कर रहे हैं, तुम्हारे परिवार की भलाई के लिए कर रहे हैं. अच्छी भलाई! जो निर्दोशों के खून से रंगी है. क्यों? है न, Ayush? आप लोग? यह हमारा प्लान था. असली साफ को बिल चे बार निकालने के लिए. शहर तुम भूल गया, Ayush? कि अमित का कोई जुड़ा भाई भी है. और फिर तुम हमारी चंगुल में फस गया है. हमें अपने चंगुल में फसाना इतना भी आसान नहीं है. माहिरा. अगर निनाक्षी देवी की जिन्दगी प्यारी है, तो थोड़ दो Ayush को. Ayush, चलो. में नाक्षी देवी को तो हम बचाने हो. लेकिन तुम दोनों को, CID से कौन बचाएगा? जोई की लग गई थी मुझे. करोड़ उपए का करजा चड़ गया था मुझ पर. इसके आस से दो साल पहले, मैंने प्रॉपटी के कागज़ों पर, आरेन और शिशिर भहिया के साइन ले लिये थे. लेकि जब प्रॉपटी के दाम बढ़ गया, अब भहिया ने मुझे कहा कि उस प्रॉपटी को बेचना चाहते. मैंने उस से महें तो कुछ बहाना बना लिया. लेकिन फिर एक दिन भहिया को पता चली गया, कि वह प्रॉपटी उनके नाम पर ही ने. और इससे पहले कि उससे कुछ पता चल जा इस बारे में, तुमने अपने दोनों भाईयों को कतम कर दिया. शर्मा रही है मुझे आज अपने आप पे, कि अपना बेटा कहते हुए. मा मैं क्या करता? अगर भाईया को पता चल जाता, तो वो मुझे घर से निकाल देते. जाइदात से बेदखल कर देते. इसलिए मैंने मेरी गल्फ्रेंड, माहरा की मतद दी. अमहत की बिमारी के बारे मैंने न्यूस्पेपर में पड़ा था. सूचव, उनी का सहरा ले लेते हैं अपना जोन चुपाने के लिए. आयूश ने मुझे मनाक्षी देवी के बारे में कहा था, कि वो बहुत अन्वश्वासी हैं. तो साप की बात पर आखमून पर विफ्वास कर लेंगी. मेरे दिये जहर से आर्यन की देथ हुई है. सिर्शेर के मौत के वक्त भी मैं ओफिस में चुप गई थी. उसी छेट से मैंने साप को भीजा सिर्शेर को डसने के लिए. अमेर का इस सब में कोई कसूर ने. उसे तो हम काउंसलिंग के लिए भेज देंगे. वो एक नई जिन्देगी शुरू करेगा. मगर तुम दोनों, आयुष और मायरा, जिस जुर्म के रास्ते पर चल रहे हो ना, पुरास्ता खतम होता है फासी के फंदे पे. आयुष प्रूप्डेट ने.